हेलो दोस्तों, welcome to IAS PCS HOME. आज ये वीडियो में 68th bpsc जो एग्जामिनेशन हुआ था उसमें history में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसका जो है से मैं answer key बताने जा रहा हूँ और explanation के साथ कि क्या क्यों ये आंसर होगा। तो सारे जो है क्वेश्चन पे जो है बात करेंगे, जितने भी क्वेश्चन जो है 68th bpsc में history में पूछे गए हैं। तो पहले मैं history का करा दूंगा, उसके बाद पॉलिटी, उसके बाद करंट अफेयर और उसके बाद साइंस पे जो है से मैं लेकर आ जाऊंगा। तो उससे जो है जो सारे क्वेश्चन जो है आपके कवर हो जाएंगे। इकोनॉमिक्स तो पॉलिटी इकोनॉमिक्स और जो है से बिहार स्पेशल एक साथ हो जाएगा और बाकी जो है history साइंस का जो है अलग से आ जाएगा। तो आज जो है ये history पे बात करेंगे। और दोस्तों ये जो है 69th bpsc के लिए फाउंडेशन कोर्स भी मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ, एनसीईआरटी कोर्स। तो उसके लिए आप जो है से इस पे जुड़ जाइए, इस चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम पे भी जुड़ जाइएगा, वहाँ पीडीएफ भी प्रोवाइड करूँगा। तो टेलीग्राम का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। टेलीग्राम भी इसी नाम से है, IAS PCS HOME। और आप लोग जो है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ जुड़ सके और अपनी तैयारी जो है फाउंडेशन लेवल से यहाँ से कर सके। आप लोगों को जो है से एकदम एनसीईआरटी और सप्लीमेंट्री बुक भी साथ साथ चलेगा, तो दोनों बुक से जो है से मैं तैयारी करवाऊंगा ताकि कोई भी क्वेश्चन जो हो अगर डीपली भी पूछा जो, जो इस बार पूछा गया है तो वो भी आपको नहीं छूटे। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों। आज का जो पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि क्या था जो। तो जैसे कि पहला क्वेश्चन इसमें जो है दिया हुआ इस सेट में, the Swadeshi and boycott were adopted as the method of struggle for the first time during the. तो स्वदेशी और बाइकॉट जो है से तो ये जो है किस आंदोलन के टाइम में जो है सबसे पहले अपनाया गया था, किसमें अपनाया गया था? तो पार्टीशन ऑफ बंगाल जो हुआ था, ऑप्शन बी जो है इसका आंसर हो जाएगा। बंगाल का जब विभाजन किया था लॉर्ड कर्जन ने 1905 में, उसने अनाउंस किया था। अनाउंस कब किया था? तो उसने 19 इसको अनाउंस किया था कि जो है इसको जो है पार्टीशन कर देंगे इसको बंगाल और बिहार को। और उसके बाद जो है 19 जुलाई को अनाउंस किया और इसी के बाद जो है 7 अगस्त को जो है से दरभंगा ये क्या नाम है आपको कलकत्ता में जो है से इसका जो है से स्वदेशी आंदोलन के बारे में ये हुआ कि स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट हुआ 7 अगस्त 1905 को। और जो है 16 अक्टूबर 1905 को जो है से बंगाल पार्टीशन जो है लागू हो गया था, जिसके इसमें जो है से राखी दिवस भी लोगों ने मनाया था। दरभंगा वगैरह के क्षेत्रों में राखी दिवस मनाया गया था। तो दोस्तों बंगाल पार्टीशन ऑफ बंगाल था। उसके बाद जो है पार्टीशन ऑफ बंगाल को जो है दोबारा जो है से रद्द कर दिया गया था 1911 में। जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी जब दिल्ली दरबार में आई थी तो उस वक्त जो वायसराय था लॉर्ड हार्डिंग था। तो ये जो था कुछ बंगाल पार्टीशन ऑफ बंगाल से जुड़ी कुछ जानकारी थी जो अक्सर एग्जामिनेशन में किसी भी एग्जामिनेशन को आप दे रहे हैं तो उसमें पूछी जाती है। तो ये तीन डेट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 19 जुलाई, 7 अगस्त और 16 अक्टूबर जो है 1905, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है।
उसके बाद नेक्स्ट है कि at the Calcutta session of Indian National Congress INC held in 1906 the flag of Swaraj for India was unfurled by. तो जो कलकत्ता सेशन हुआ था इसका हम लोग हिंदी में ही क्वेश्चन को देख लेते हैं, वो ज़्यादा बेटर होता है क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट हिंदी मीडियम से रहते हैं तो हिंदी मीडियम में देखने में सही रहेगा। तो 1906 में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी के कलकत्ता अधिवेशन में भारत के लिए स्वराज का झंडा किसके द्वारा फहराया गया था? तो ये जो है से स्वराज का झंडा जो है से किसके द्वारा 1906 में जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ था उसमें जो अध्यक्ष बने थे यही उन्होंने स्वराज दिया ही था शब्द जो है स्वराज सबसे पहली बार दादा भाई नौरोजी ने। ऑप्शन बी जो है इसका आंसर, जिन लोगों ने ऑप्शन बी लगाया है, ये जो उन्नीस सौ छह के सेशन में दादा भाई नौरोजी, उन्नीस सौ पाँच में जो थे गोपाल कृष्ण गोखले बने थे अध्यक्ष कांग्रेस के, और जो बनारस में, और जो है इन्होंने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना भी की थी। और उन्नीस सौ सात में सूरत स्प्लिट हो गया था जहाँ पे मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट जो है दो डिवाइड हो गया था, और उसके जो अध्यक्ष थे रास बिहारी घोष थे। तो उन्नीस सौ छह में जो दादा भाई नौरोजी और इन्होंने ही स्वराज का झंडा जो है फहराया था। ऑप्शन बी जो है इसका आंसर एक्यूरेट है। उसके बाद नेक्स्ट है कि स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारतीय राज्यों कश्मीर, निज़ाम के हैदराबाद, त्रावणकोर आदि जैसे भारतीय शासकों द्वारा शासित राज्यों में एक समानांतर आंदोलन शुरू किया गया था, उसका नाम था। तो एक पैरेलल जो है मूवमेंट शुरू किया गया था, उसका नाम क्या था इन राज, देसी राजाओं के द्वारा, भारतीय राज्यों के द्वारा, कश्मीर, निज़ाम के हैदराबाद, त्रावणकोर वाले राजाओं के द्वारा। तो ये जो था, तो इसका जो आंसर है वो एक से अधिक हो सकता है, क्योंकि ये जो है प्रजामंडल आंदोलन जो है ये तो था, लेकिन ये जो है इसका पार्ट था राज्य स्टेट पीपल मूवमेंट का, राज्य जन आंदोलन का जो है ये एक पार्ट था प्रजामंडल आंदोलन। तो इसका आंसर उपयुक्त में से एक से भी अधिक हो सकता है, ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है। ये ये जो क्वेश्चन है ये बीपीएससी पे डिपेंड करता है बहुत कुछ, ये इसका आंसर क्या देता है। अगर बीपीएससी इसका आंसर जो है क्या देता है, तो इस क्वेश्चन पे थोड़ा सा डाउट है, लेकिन ज़्यादातर जो है कि चांसेस जो मुझे लगता है कि इसका जो आंसर होना चाहिए वो ए होना चाहिए, क्योंकि ये जो प्रजामंडल आंदोलन जो है ये राज्य जन आंदोलन का ही एक पार्ट था। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। इसमें कौन सा कथन सही नहीं कहा गया है। तो अब जो है सर डीपली क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो आप लोग डीपली पढ़ के जाइएगा, क्योंकि ऐसे जो है ऊपर ऊपर से वन लाइनर पढ़ने से काम नहीं चलेगा। एक यूपीएससी लेवल और यूपी जो है यूपीपीएससी का भी क्वेश्चन जो आप लोग देखिएगा तो वो भी थोड़ा टफ होता है, डिफिकल्ट लेवल का होता है, तो स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चन होता है, तो इसको भी आप लोग पढ़ना पड़ेगा। जैसे चौरी चांद चौरा कांड के कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन के हाथ खींच लिया था, तो ये सही है। गांधी जी ने अपना पहला प्रमुख सार्वजनिक भाषण बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में दिया था, तो ये भी सही है। और वर्ष उन्नीस सौ इक्कीस में गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया था, तो ये गलत है। देखिए गांधी जी ने जो असहयोग आंदोलन शुरू किया था, रॉलेट सत्याग्रह पहले शुरू किया छः अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को, उसके बाद जो है जब जलियांवाला बाग का हत्याकांड हुआ तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को, तो उसके बाद एक अगस्त उन्नीस सौ बीस को जो है जिस दिन तिलक का मृत्यु भी हो गया था, उसी दिन गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू किया। और जब असहयोग आंदोलन शुरू किया तो 4 फरवरी जो है 1922 को गोरखपुर के निकट गांव चौरी चौरा में 22 पुलिसकर्मियों को जला दिया गया था, जिसको जो है गांधी जी एक इन्होंने कहा भी था कि ये मेरी हिमालय जैसी चौरी चौरा के बाद के बाद हिमालय जैसी भूल थी असहयोग आंदोलन के बारे में। और बारदोली में जो है उन्होंने 12 फरवरी को जो है वापस ले लिया था, इसको असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था 12 फरवरी को बारदोली 1922 में। और उसके बाद जो है से गांधी जी ने यहाँ पर सार्वजनिक भाषण जो है बी एच यू में दिया था सबसे पहली बार अपना पब्लिक स्पीच जो है 1916 में दिया था इन्होंने सबसे पहली बार पब्लिक स्पीच बी एच यू में। और 1921 में नहीं बल्कि 1922 में जो है असहयोग आंदोलन को वापस लेने के बाद जो है 10 मार्च 10 मार्च 1922 को जो है गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया था। और जो है से 10 मार्च को दो छः साल की सज़ा हुई थी इनको, लेकिन जो है से अपेंडिक्स के ऑपरेशन के कारण जो है इनको दो साल बाद ही 1924 में रिहा कर दिया गया। और 1924 में जब रिहा हुए थे तो ये कांग्रेस के अध्यक्ष भी बने थे बेलागांव में, कर्नाटक में। तो ये जो है सबसे पहले जो गिरफ्तार किया गया था असहयोग आंदोलन के संदर्भ में, तो किनको, तो सी आर दास को। ये बात आप लोग याद रखिएगा क्योंकि आप क्वेश्चन जो है इस लेवल का पूछा जा रहा था, सबसे पहले किनको गिरफ्तार किया गया था, तो सी आर दास को, चितरंजन दास को, और उनकी भी पत्नी थी बसंती देवी, उनको भी गिरफ्तार किया गया था। तो ये क्वेश्चन जो है इस तरह से आप इसका देख सकते हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको ऑप्शन सी जो है इसका आंसर हो जाएगा। कौन सा सत्य है, तो ये असत्य है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा किस पत्रिका का संपादित किया गया था, किस पत्रिका का जो है से संपादित किया गया था, तो अल हिलाल, ऑप्शन बी जो है इसका आंसर हो जाएगा। अल हिलाल, अल बिलाल जो है इन्होंने लिखा था पत्रिका और किताब लिखी थी, इंडिया विंस फ्रीडम भी किताब इन्होंने लिखी थी। तो ये जो है से कुछ पत्रिका थी। और तर्जुमा अल कुरान भी इन्होंने लिखा था, एक किताब थी तर्जुमा अल कुरान, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग, तो ये भी इन्होंने लिखा था। तो अल हिलाल और बिलाल, तो कॉमरेड जो है मोहम्मद अली लिखा था इन्होंने कॉमरेड, तो ये जो मौलाना मोहम्मद अली ने कॉमरेड लिखा था, तो अल बिलाल लिखा था और अल हिलाल जो है अबुल कलाम आज़ाद, ये युवा सबसे जो है से युवा जो है से अध्यक्ष थे कांग्रेस को उन्नीस सौ तेईस में दिल्ली में बने थे और सबसे ज़्यादा समय तक अध्यक्ष रहने वाले भी यही थे। 1940 से 1946 तक जो है ये कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे थे। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि 19वीं शताब्दी के अंत में इतिहास के अध्ययन ने भारत के वे राष्ट्रीयता की भावना पैदा करने में किस प्रकार मदद की, तो किस प्रकार जो है नेशनलिज्म का जो है से फीलिंग्स लाने में ये जो है से history ने किस प्रकार लोगों की मदद की। तो इतिहास के पुनर्व्याख्या करके और अंग्रेजों द्वारा भारतीयों को पिछड़ा, अधीन और खुद पर शासन करने में असमर्थ के रूप में चित्रित करने का खंडन करके। तो यह सही है क्योंकि हमारा इतिहास बहुत पुराना है और लोग हम जो है सिविलाइजेशन हमारा सबसे पुराना है। तो ये बात जो है से ये नहीं कि हम जो है से पिछड़े हैं और हम पे शासन जो है हम शासन के लिए असमर्थ हैं, तो ये चीज़ को जो है नहीं होना चाहिए, बल्कि इतिहास का जो है से अलग तरह से हम लोग प्रस्तुत करें कि नहीं हम लोग भी शासन करने लायक हैं, हम लोग पिछड़े नहीं हैं, तो ये सही है।
नेक्स्ट है, भारत के गौरव गौरवशाली अतीत के बारे में लिखकर लोगों से उनके उपलब्धियाँ पर गर्व करने का आग्रह करके, तो ये भी सही है क्योंकि हमारा जो है बहुत महान महान राजा हमारे यहाँ से गुजरे, चंद्रगुप्त मौर्य, अशोका, ये सब जो है उसके बाद मुगल काल भी था तो वो भी एक दिल्ली सल्तनत, तो हम लोग उनका जो है मतलब कि ऐसा नहीं था। उसके बाद साउथ में जो है चोल वगैरह थे, कृष्ण देव राय का भी था, संगम डायनेस्टी थी, तो ये सारे जो है हमारे काल जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन, तो हमारा जो अतीत बहुत गौरवशाली था और उसको जो है से कोई ये नहीं कर सकता है, झुटला नहीं सकता है, और हमारी उपलब्धियाँ पे हम लोग को गर्व करना चाहिए, तो ये भी सही है। ब्रिटिश शासन के तहत दयनीय स्थितियों को बदलने और संघर्ष करने के लिए लोगों से आग्रह करके, तो ये भी जो है सही है क्योंकि हमें जो है से ब्रिटिश का जो है से एक्सप्लॉयटेशन बहुत ज़्यादा करते थे और लोगों को साथ आप लोग जानते ही हैं जैसे प्लांटर्स वगैरह के साथ इंडिगो कल्टीवेटर, तो इन सबको संघर्ष करके लोगों से मूवमेंट करके, जैसे राजा राम मोहन राय, ईश्वर चंद्र, बहुत सारे सोशल इविल्स भी थे, उन सबको हटाकर, और भी जैसे ये जो था लैंड रेवेन्यू वगैरह कलेक्शन जो था, इस पर जो है बहुत सारा जो है कर वगैरह लगाया जाता था, तो इनको लेकर जो है एक मूवमेंट वगैरह जो चलाया गया, तो लोगों में जो है जागरूकता पैदा करके, तो उपयुक्त जो है इसमें से एक से अधिक आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी जो है इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नगरों में असहयोग आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो नगरों में जो है ये कौन सा कथन सही नहीं है इसमें कहा जा रहा है। तो आंदोलन में केवल उच्च जातियों और अमीरों ने भाग लिया, तो ये आंसर गलत है क्योंकि जहाँ केवल लग जाए ना तो वो थोड़ा सा जो है एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो जाता है, ओनली जो है एक एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो जाता है, ज़्यादातर क्वेश्चन में ओनली जो है वो गलत हो जाता है। तो पहला तो हमारा गलत है। मद्रास की जस्टिस पार्टी द्वारा भी काउंसिल के चुनाव को बहिष्कार किया गया, तो ये भी जो है गलत है क्योंकि मद्रास जस्टिस पार्टी जो थी वो कांग्रेस की जो है से कटुआ लक्षित थी और ये जो है से कांग्रेस की प्रतिद्वंदी थी, तो ये जो है से सपोर्ट नहीं किया था। हजारों छात्रों ने सरकारी नियंत्रण वाले स्कूलों को छोड़ दिया, प्रधान अध्यापकों और शिक्षकों ने इस्तीफा दे दिया और वकीलों ने अपनी प्रैक्टिस छोड़ दी, तो ये सही है क्योंकि ये जो है से किया था, सी आर दास ने भी छोड़ दिया था, राजेंद्र प्रसाद ने भी छोड़ा था, और उसके बाद जो है जय जयप्रकाश नारायण के कुछ ही दिन बचे थे कॉलेज में तो उन्होंने अपने जो है कॉलेज को छोड़ दिया था, तो ये जो है सही है। थ्री तो वन टू सही नहीं है, तो इसमें पूछ रहा है क्वेश्चन क्या कि कौन सही नहीं है, तो सही जो नहीं है वो वन टू, ऑप्शन सी जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग। नेक्स्ट है, एक सन्यासी जो फिजी में एक गिरमिटिया मजदूर के रूप में काम करने के बाद उस जिले में अपनी पीठ पर तुलसीदास रामायण की एक प्रति लेकर आया था जिसमें वह ग्रामीण श्रोताओं को छंद सुनाता था, या जिस किसान नेता का जिक्र है वह है। यहाँ पर जैसे ही गिरमिटिया मजदूर और तुलसीदास रामायण, तो आपको इनसे जो है आंसर मिल जाएगा। बाबा रामचंद्र थे, अवध के क्षेत्र में उन्नीस सौ बीस वगैरह में जो है उन्होंने आंदोलन छेड़ा था, तो अब बाबा रामचंद्र जो थे, अब ये किस, ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
नेक्स्ट ऑल इंडिया हरिजन संघ की स्थापना उन्नीस सौ बत्तीस में किसके द्वारा की गई थी? तो ये जो की गई थी ऑल इंडिया हरिजन संघ की स्थापना, ये की गई थी महात्मा गांधी के द्वारा। ऑप्शन बी जो है इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बत्तीस में। और इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो थे जी डी बिरला थे सबसे पहले अध्यक्ष। और महात्मा गांधी ने जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जब स्टार्ट किया था तो उसके बाद जो है से जब वो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से वापस आए तो इन्होंने वापस लेना पड़ा था इनको असहयोग आंदोलन। पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को जो है से ये हुआ था इनके बीच और इरविन के बीच जो है से गांधी इरविन पैक्ट। उसके बाद जो है वो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग भी लिए और फिर जो है से रैमसे मैकडोनाल्ड ने सोलह ये सोलह अगस्त उन्नीस सौ बत्तीस को जो है से थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के टाइम में जो है उन्होंने जो है से कॉमनल अवार्ड घोषित किया था, जिसके बाद गांधी जी ने फास्ट ऑन टू डेथ कर दिया था यरवदा जेल में उन्नीस सौ बत्तीस में ही बीस बीस सितंबर को उन्होंने स्टार्ट किया। लेकिन चौबीस सितंबर को जो है से पूना पैक्ट हो गया था गांधी जी और अंबेडकर के बीच, इसमें जो है से दलितों को जो है से रिप्रेजेंटेशन दिया गया था, इकहत्तर सीट से एक सौ सैंतालीस बढ़ा दिया गया। उसके बाद जो है गांधी जी ने अपना भूख हड़ताल तोड़ दिया था और उसके बाद ही जो है से गांधी जी कंस्ट्रक्टिव काम में लग गए थे, सकारात्मक कार्य में लग गए थे और उन्होंने जो है ऑल इंडिया हरिजन संघ की स्थापना भी की थी और उसके पहले जो अध्यक्ष थे वो थे G D Birla. Option B जो है इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बीस फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रधानमंत्री एटली ने भारत में ब्रिटिश शासन को कब तक वापस लेने की घोषणा की थी? तो ये घोषणा जो है उन्होंने कही थी जून उन्नीस सौ अड़तालीस में। ऑप्शन सी जो है इसका आंसर हो जाएगा। इसी के तहत माउंट बेटन को भेजा और माउंट बेटन का जो है प्लान जो है तीन जून को उन्होंने प्लान दिया कि भारत को जो है आज़ाद कर दिया जाएगा। और ये जो है ब्रिटिश इसमें जो है अठारह जुलाई को जो है पास भी हो गया था ब्रिटिश संसद में। और उसके बाद जो है भारत को पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ादी मिल गई। और पहले जो भारत के गवर्नर जनरल थे आज़ादी के बाद वो लॉर्ड माउंटबेटन ही थे। और जो पहले भारतीय गवर्नर जनरल थे वो थे सी राजगोपालाचारी। आज़ादी के बाद आखिरी भारतीय आखिरी गवर्नर जनरल भी सी राजगोपालाचारी ही थे। और उस टाइम में जब आज़ादी मिली तो कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे जे बी कृपलानी अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है स्वराज दल की स्थापना बिहार में किसने की थी? तो स्वराज दल की स्थापना बिहार में जो की थी वो की थी श्री कृष्ण सिंह ने। ऑप्शन ए जो है इसका आंसर हो जाएगा। स्वराज दल की स्थापना जो है मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने किया था उन्नीस सौ सत्ताईस में। ये गांधी जी ने जब उन्नीस सौ बाईस में जो है आंदोलन को वापस ले लिया असहयोग आंदोलन को, तो इन लोगों को थोड़ा ये हुआ, ये लोग प्रो चेंजर थे और ये लोग चाहते थे कि हम जो है असेंबली में घुसकर जो है वहाँ का काम को डिस्टर्ब करें, जिसके बाद गांधी जी नहीं चाहते थे इलेक्शन में भाग लेना। तो इन्होंने कांग्रेस से हटकर जो है कांग्रेस में ही रहकर मतलब कांग्रेस से अलग जो है एक संस्था बनाई थी स्वराज पार्टी, मोतीलाल नेहरू जिसके जो है सेक्रेटरी थे और सी आर दास जो है अध्यक्ष थे। और इन्होंने चुनाव भी लड़ा और चुनाव में अच्छा खासा इनको जो है सीट आया और उसके बाद जो है से विट्ठल भाई पटेल जो है से पहले इसके स्पीकर भी बने थे और इसको जो है इस पार्टी को मोहम्मद अली जिन्ना ने भी सपोर्ट किया था। तो ये जो है श्री कृष्ण सिंह जो है बिहार में इन्होंने स्थापना की थी।
नेक्स्ट है, नमक सत्याग्रह के दौरान बिहार में लोगों ने नमक बनाने के साथ साथ सरकार के किस के विरुद्ध किस कर का विरोध करने का विकल्प चुना था? तो ये किस कर का विरोध किया था? तो ये उन्होंने इसमें से कोई नहीं किया था। हाथी, विकास, मलबा इनमें से कोई नहीं था। ये जो किया था वो किया था चौकीदारी कर का, चौकीदारी कर का जो है से विरोध किया था। ऑप्शन ई जो है इसका आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ तीस में गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट किया था और जो है नमक सत्याग्रह जिसको कहते हैं हम लोग, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को जो है स्टार्ट किया था। चौबीस दिन की यात्रा के बाद छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस को जो है उन्होंने दांडी तट पर जो है नमक बनाया और पटना में भी यही दिन तय था छः अप्रैल का। और जो है सोलह अप्रैल को जो है नखास पिंड में जो है नमक बनाया गया मिट्टी से, नमकीन मिट्टी से। और सबसे ज़्यादा जो इसका असर था, सबसे पहले जो स्टार्ट भी हुआ वो सारण और चंपारण में स्टार्ट हुआ था और वहाँ सबसे ज़्यादा इस सत्याग्रह का था। चौकीदारी कर को जो है ये किया गया था, चौकीदारी कर नहीं देंगे। नेक्स्ट है श्री कृष्ण सिंह द्वारा गठित बिहार की निर्वाचित सरकार ने फरवरी उन्नीस सौ अड़तीस में किस कारण से इस्तीफा दे दिया? तो ये जो दे दिया था वो दिया था राजनीतिक कैदियों को छोड़ने के कारण। ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा, राजनीतिक कैदियों को छोड़ने के कारण। उन्नीस सौ उनचालीस होता अगर तो उसमें जो इस्तीफा दिया था अट्ठाईस महीनों के बाद कांग्रेस की सरकार ने हर जगह से वो दूसरे विश्व युद्ध में जो है से भारत को शामिल कर लिया गया था बिना भारत के प्रतिनिधि से पूछे हुए, तो इस वजह से जो है से कांग्रेस ने हर जगह से इस्तीफा दे दिया था वो उन्नीस सौ उनचालीस में। अब पहले जो इसी बात उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव के बाद जो पहले जो बिहार के प्रधानमंत्री बने थे उस वक्त, जो पहली सरकार बनी थी भारतीय सरकार, और उसके प्रधानमंत्री बने थे मोहम्मद यूनुस थे, और उसके बाद उन्होंने ये इस्तीफा दिया तो फिर श्री कृष्ण सिंह जो है कांग्रेस के मंत्रिमंडल से सरकार बनाए थे और उसके बाद जो राजनीतिक कैदियों को छोड़ने के कारण जो है उन्होंने इसे इस्तीफा दे दिया था। नेक्स्ट है किसने चंपारण सत्याग्रह के दौरान बिहार में गांधी जी की जान बचाई थी? तो ये जान किसने बनाई थी, बचाई थी? तो ये बचाई थी बतख मियाँ। ऑप्शन ए जो है इसका आंसर हो जाएगा बतख मियाँ। ये एक बावर्ची थे, कुक थे और जो है से अंग्रेजों ने इनको कहा था कि जहर मिला देने के लिए, लेकिन ये मिला भी दिए थे, लेकिन बाद में जो है इनको ये हो गया और उन्होंने गांधी जी को इतला कर दिया था कि इसमें जहर है और जिसकी वजह से जो है उनकी जान बच गई थी। तो ये जो है चंपारण उन्नीस सत्रह में इंडिगो कल्टीवेटर के खिलाफ जो है राजकुमार शुक्ल उन्नीस सौ सोलह में इनको आग्रह किया था गांधी जी को कि आप चंपारण आइए और उनकी दुर्दशा को देखिए, जिसके संदर्भ में जो है चंपारण वो पहुंचे दस अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह को और वहाँ जो है से उनको जो है से उन्होंने चंपारण सत्याग्रह जो तीन कटिया पद्धति थी उसके विरुद्ध आंदोलन किया और वो समाप्त किया गया। तो चंपारण एग्रीगेरियन कमेटी फॉर्म की गई, उसमें गांधी जी भी एक सदस्य थे और उसके जो हेड थे वो थे एफ जी सलई जो है उसके हेड थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि असहयोग आंदोलन के दौरान किसने बिहार में किसानों की अगुवाई की? तो असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में किसानों की अगुवाई किसने की थी? तो ये की थी स्वामी विद्यानंद ने। ऑप्शन ए जो है इसका आंसर हो जाएगा स्वामी विद्यानंद। मधुबनी दरभंगा के क्षेत्र में खास करके उन्होंने ये अगुवाई की थी, ये मधुबनी के थे। ऑप्शन ए जो है इसका आंसर हो जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट है कि प्राचीन काल में गंगा के दक्षिण क्षेत्र को क्या कहा जाता था? तो गंगा के दक्षिण क्षेत्र को जो है पहले कहा जाता था, जैसे दक्षिण क्षेत्र को मगध ही कहा जाता था, और उसको जो है तो प्राचीन काल में जो है इंदस जो है आप इसका जो ले लीजिएगा ऋग्वैदिक काल वगैरह में तो अनर्थ कहा जाता था। ऑप्शन सी जो है इसका आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारतीय उपमहाद्वीप में लोहे का प्रयोग कब शुरू हुआ? तो लोहे का प्रयोग कब शुरू हुआ? तो लगभग हजार बीसी, हजार बीसी जो है शुरू हुआ लोहे का प्रयोग। हजार बीसी के करीब जो है लोहे का प्रयोग भारतीय उपमहाद्वीप में, मतलब उत्तर वैदिक काल से लेकर उत्तर वैदिक काल के बीच में जो है शुरू हुआ। तो इसका जो है से आंसर जो तीन हजार बीसी के करीब हुआ। तो इसमें जो कोई आंसर नहीं है, बारह हज़ार है, छः हज़ार है, नौ हज़ार है, इसमें कोई भी आंसर जो है इसमें नहीं है। तो ऑप्शन ई जो है इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दूसरा शताब्दी के आसपास रचित संस्कृत के शिलालेख के अनुसार सुदर्शन झील एक कृत्रिम जलाशय की मरम्मत किसने की थी? तो ये जो है एक आर्टिफिशियल जो लेक था सुदर्शन लेक, जिसको जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने बनाया था और तो बनवाया था, तो इस सौराष्ट्र में, तो उसकी जो है मरम्मत किसने की थी? तो शक क्षत्रप था रूलर रुद्रदामन, उन्होंने ये जो है से मरम्मत करवाई थी। रुद्रदामन ने इसकी मरम्मत करवाई थी, रुद्रदामन। जूनागढ़ अभिलेख में जो है इस बात की चर्चा भी है। नेक्स्ट, झांसी के पास देवगढ़ के मंदिर और इलाहाबाद के पास गढ़वा मंदिर में बनी मूर्तियां किस कला के महत्वपूर्ण अवशेष हैं? तो देवघर जहाँ भी है, देवघर में जो है झांसी में, तो देवघर रांची में, तो इसमें जो है गुप्त कला ऑप्शन ए जो है इसके जो है मूर्तियां की कला का महत्वपूर्ण अवशेष मौजूद हैं गुप्त कला का। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस युद्ध में मुख्य विरोधियों को सही उल्लेख नहीं किया गया है? इसमें सही उल्लेख नहीं किया था। पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर और इब्राहिम लोदी, तो ये सही है, 1526 में हुआ था। इसमें जो है से बाबर ने जो है से इब्राहिम लोदी को जो है से पराजित कर दिया था, तो ऑप्शन ए जो है सही है। पानीपत का द्वितीय युद्ध टीपू सुल्तान और मराठा, तो ये जो है से गलत है, क्योंकि ये जो है से अकबर और हेमू के बीच हुआ था, 1556 में हुआ था। अकबर और हेमू के बीच जो है से वो 1556 में जो है से ये युद्ध हुआ था। एक मिनट दोस्तों, तो हेमू के बीच जो है तो 1556 में युद्ध हुआ था। और हल्दी घाटी का युद्ध जो है महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में हुआ था। ऑप्शन सी भी सही है, सत्रह पंद्रह सौ छिहत्तर में जो है ये युद्ध हुआ था अकबर और महाराणा प्रताप के बीच, तो ये भी सही है। तो ऑप्शन बी जो है इसका आंसर हो जाएगा से गलत है, ऑप्शन बी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि दिल्ली सल्तनत के दौरान मुकद्दम या चौधरी पद का इस्तेमाल किनके लिए किया जाता था? मुकद्दम और चौधरी पद का जो इस्तेमाल है वो किनके लिए किया जाता था? तो ये जो है ऑप्शन, इसके ऑप्शन में जो है से आप थोड़ा सा जो है से मुकद्दम, खूट, चौधरी तो असल में जो है विलेज हेड्समैन गाँव के सरपंच के लिए भी कहा जाता था, लेकिन कहीं कहीं पे जो है ऑप्शन जो है राजस्व अधिकारी भी दिया हुआ है। तो राजस्व अधिकारी भी कहीं कहीं पे लिखा हुआ है, लेकिन ज़्यादातर जो है गाँव के सरपंच है। तो इस पे जो है हम ये है सस्पेंस है कि क्या हो bpsc जो है इसका आंसर क्या देता है। अगर bpsc इसका आंसर क्या मानता है ये बात देखने वाली होगी। मुझे जो जहाँ तक लगता है कि इसका आंसर गांव के सरपंच होना चाहिए, बाकी bpsc इसका क्या देता है, क्योंकि ज़्यादातर जगह पे गांव के सरपंच है, लेकिन कुछ जगह पे राजस्व अधिकारी भी दिया हुआ है। नेक्स्ट तबाकत अकबरी, जिसे कभी कभी अबुल फजल के अकबरनामा से अधिक विश्वसनीय माना जाता है, किसके द्वारा लिखी गई? तो यही कहा गया कि अबुल अबुल फजल ने लिखा था अकबरनामा, और तबाकत अकबरी जो है ये किताब किसने लिखी थी, जिसको जो है अबुल फजल के विश्व से भी अबुल अकबरनामा से भी अधिक विश्वसनीय माना जाता है। तो सब साफ सुथरा है कि तबाकत अकबरी की किसकी रचना है, तो वो है निज़ामुद्दीन अहमद की। ऑप्शन ए इसका आंसर है निज़ामुद्दीन अहमद। नेक्स्ट, इनमें से किस परिशिष्ट शासक ने अपनी माता के नाम पर विजयनगर के पास नागलपुरम में एक उपनगरीय बस्ती की स्थापना की थी? तो ये किसने किया था? नागालपुरम में एक नगरी बसाया था। तो ये जो क्या था, ये क्या था, कृष्ण तुलुब राय के शासक थे, कृष्णदेव राय ने ये बसाया था। ऑप्शन सी जो है इसका आंसर हो जाएगा कृष्णदेव राय। उन्होंने अमुक्त मूल्य पुस्तक भी लिखी थी और इनके दरबार में आठ तेलुगु जो है कवि भी हुआ करते थे। तो कृष्णदेव राय काफ़ी प्रभावशाली और काफ़ी जो है एबल रूलर थे संगम डायनेस्टी के, मतलब तुलुब डायनेस्टी के उसमें। तो ये जो है कृष्णदेव राय थे। बाबर ने इसका इन, जिक्र भी किया अपनी किताब तुजुक बाबरी में। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी। हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि 1940 में पटना महिला महाविद्यालय की स्थापना निम्नलिखित में से किसके समाज द्वारा की गई थी? तो किस समाज द्वारा जो है पटना विश्वविद्यालय की स्थापना 1940 में की गई थी? तो ये जो किया गया था, ये किया गया था sisters of the apostolic Carmel. Option C इसका आंसर हो जाएगा, sisters of the apostolic Carmel के द्वारा ये स्थापना की गई थी। पटना महिला महाविद्यालय की स्थापना, पटना वीमेंस कॉलेज की स्थापना जो उन्नीस सौ चालीस में इनके द्वारा की गई थी। इसमें कुछ ज़्यादा एक्सप्लेन करने का है नहीं, इसलिए नेक्स्ट, इनमें से किसने उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा खींचने के लिए स्थापित की गई सीमा आयोग का नेतृत्व किया था? तो भारत और पाकिस्तान के बीच किसने सीमा जो है बाउंड्री खींचा था? तो बाउंड्री लाइन, तो ये खींचा था आपको सिरिल रेडक्लिफ ने। ऑप्शन सी जो है माउंटबेटन ने इनको अपनायन किया था रेडक्लिफ को, और इन्हें नहीं खींचा था, जिसको आज हम लोग रेडक्लिफ लाइन से जानते हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा है वो रेडक्लिफ है, और भारत अफगानिस्तान के बीच जो डुरंड लाइन है, और भारत चाइना के बीच जो है वो है मैकमोहन लाइन। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट है, किसने बंगाल में महलवाड़ी बंदोबस्त प्रणाली शुरू की? तो बंगाल में महलवाड़ी व्यवस्था जो है किसने शुरू की थी? जो जो है पूरे गांव से डायरेक्ट लगान वसूला जाता था इकट्ठा करके, तो ये किया था होल्ट मैकेंजी ने। ऑप्शन बी इसका आंसर है, होल्ट मैकेंजी ने शुरू किया था। और रायतवारी जो किया था वो हेक्टर मुनरो ने किया था, और अलेक्जेंडर रीड और हेक्टर मुनरो ने। और जो है जमींदारी व्यवस्था परमानेंट सेटलमेंट जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। और रिंग ऑफ फेंस पॉलिसी भी थी एक, तो वो उसने शुरू किया था, वॉरेन हेस्टिंग ने इसको शुरू किया था। और डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स किसने शुरू किया था? तो वो डलहौजी ने किया था। सब्सिडियरी अलायंस जो शुरू किया था वो किया था आपको लॉर्ड वेलेजली ने शुरू किया था। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी जो है इसका आंसर हो जाएगा महलवाड़ी बंदोबस्त। नेक्स्ट उन्नीस सौ चालीस में विनोबा भावे ने व्यक्तिगत सत्याग्रह कहाँ से आरंभ किया? तो 1940 में विनोबा भावे ने 17 अक्टूबर 1940 को ये व्यक्तिगत सत्याग्रह स्टार्ट हुआ था और ये विनोबा भावे ने कहाँ से किया था? तो ये किया था पवनार महाराष्ट्र से। ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। और ये पहले सत्याग्रही थे, पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही थे और उसके बाद जो जवाहरलाल नेहरू दूसरे थे और ब्रह्मदत्त जो है वो तीसरे थे। और बिहार से किन्होंने स्टार्ट किया था? तो बिहार से जो पहले सत्याग्रही थे वो थे श्री कृष्ण सिंह और उसके बाद जो सेकंड सत्याग्रही थे वो थे अनुग्रह नारायण सिंह जो है सेकंड सत्याग्रही थे। नेक्स्ट उन्नीस सौ अठारह में मॉन्टफोर्ट सुधारों पर कांग्रेस ने एक महत्वपूर्ण रुख अपनाया, जिसके कारण पुराने उदारवादी अवशेष सप्रू, जयकर और चिंतामणि टूट गए जिन्होंने गठन किया। तो उन्नीस सौ अठारह में जब मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म एक्ट आया था तो उसमें बहुत सारे कांग्रेस ने अपना रुख अपनाया था। इसमें इसी में जो है डायरेक्टली प्रोविंस में स्टार्ट कर दिया गया था, बाइकैमरल लेजिस्लेचर भी इसी से शुरू हुआ था। तो इससे जो है उदारवादी जो है इससे टूट गए थे और जो अपना एक अलग जो है संस्था स्थापित किया, वो उस संस्था का नाम पूछ रहा क्या था तो उन्नीस सौ अठारह में, तो Indian National Liberal Federation, option C इसका आंसर है, Indian Liberal National Liberal Federation इन्होंने स्टार्ट किया था। नेक्स्ट कैबिनेट मिशन निम्नलिखित में से किसके लिए भारत भेजा गया था? तो कैबिनेट मिशन जो है 1946 में 23 मार्च 1946 को भारत में आया था और ये किसके लिए भारत भेजा गया था? तो ये भेजा गया था आपको सत्ता के हस्तांतरण के लिए एक संवैधानिक व्यवस्था करने के लिए। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल टू जो है इसका आंसर हो जाएगा। कैबिनेट मिशन तेईस मार्च उन्नीस सौ छियालीस को ए वी अलेक्जेंडर के और पैथिक लॉरेंस जो है से इसमें ये थे सदस्य थे और पैथिक लॉरेंस जो है इसके हेड थे। और इसी के तहत जो इंटरिम गवर्नमेंट भी फॉर्म हुआ था दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस को जो है इंटरिम गवर्नमेंट जिसके हेड जो है जवाहरलाल नेहरू थे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किसने हुमायूं को यह प्रस्ताव दिया था कि यदि उसे बंगाल पर अधिकार करने दिया गया तो वह बिहार को समर्पित कर देगा और दस लाख दिनार की वार्षिक श्रद्धांजलि अर्पित करेगा? तो ये बात किसने कही थी? तो ये जो कहा था वो इसमें बैरम खान तो होगा नहीं, ये अकबर किस टाइम में था। बहादुर शाह जो है से अंतिम मुगल रूलर था और जो है से बहादुर शाह जो थे वो औरंगजेब के टाइम के बाद हुआ था रूलर। तो उसके बाद शेर खान जो था उस वक्त इन्हीं से चलता था हुमायूं और शेर खान का। और उसके बाद पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा के युद्ध में हुमायूं को पराजित किया था और उसके बाद जो है पंद्रह सौ चालीस में जो बिलग्राम का युद्ध जो है कन्नौज का युद्ध उसमें भी पराजित किया और जिसके बाद हुमायूं को जो है देश छोड़ना पड़ा था और उसी दौरान जो है वो अमरकोट में था, तो वहाँ जो है से इसकी जो है अकबर की पैदाइश भी हुई थी। तो शेर खान जो इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है विक्रमशिला विश्वविद्यालय किनके द्वारा स्थापित किया गया था? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है वो पाल शासक धर्मपाल के द्वारा स्थापित किया गया था। ऑप्शन ए जो है इसका आंसर हो जाएगा, धर्मपाल के द्वारा जो है विक्रमशिला स्थापित किया गया था। और पाल की जो है उदंतपुरी जो है गोपाल के द्वारा स्थापित किया गया था और ये जो है पाल सत्ता के संस्थापक थे, पाल डायनेस्टी के, पाल वंश के।
नेक्स्ट इनमें से बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो पहले गवर्नर जो है बिहार के कौन थे? तो वो थे sir James David Sifton. Option A जो है इसका आंसर हो जाएगा। सिफ्टन जो है पहले गवर्नर थे, उसके बाद जो है से बाद में जो है से मॉरिस गार्नियर हेलेट बने थे। तो ऑप्शन ए जो है इसका आंसर हो जाएगा। पहले पूछा था कि पहले जो भारतीय गवर्नर सर सत्येंद्र प्रसन्ना सिन्हा और पहले गवर्नर स्वतंत्रता के बाद कौन थे? जयराम दौलत राम थे। और पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो श्री कृष्ण सिंह थे। नेक्स्ट है Mahatma Gandhi and Bihar some reminiscence के लेखक कौन थे? तो Mahatma Gandhi and Bihar some reminiscence के लेखक जो थे वो थे ये doctor Rajendra Prasad. Option C जो है इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट है बिहार का सबसे पुराना गिरजाघर कौन सा है? तो बिहार का सबसे पुराना गिरजाघर जो है वो है पादरी की हवेली। ऑप्शन सी जो है इसका आंसर हो जाएगा पादरी की हवेली। नेक्स्ट है दिवंगत अभिनेता कुमुदलाल गांगुली, जिनके जिन्हें उनके मंचीय नाम अशोक कुमार से भी जाना जाता है, उनका जन्म बिहार के निम्नलिखित में से किस शहर में हुआ था? तो अशोक कुमार का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था भागलपुर। ऑप्शन बी इसका आंसर है भागलपुर, जिसको सिल्क सिटी भी हम लोग कहते हैं, भागलपुर में इनका जन्म हुआ था। तो दोस्तों ये था जो है आपको टोटल इतिहास का जो है से तीस क्वेश्चन जो मैंने, जो भी क्वेश्चन था जितने भी मैंने करवा दिए आपको, इसमें जो है से सारे आंसर एक्सप्लेनेशन के साथ मैंने बता दिया है जो भी जितने भी क्वेश्चन आए थे। तो अगर आप लोगों को आप लोगों को कितना इसमें से सही हो रहा है वो बताइएगा, और आपको किसी क्वेश्चन पर डाउट लग रहा है वो भी मुझे बताइए, ताकि मैं उस पर भी देखूँ कि सही में क्या है। अगर अगर मैंने गलत बताया है तो आप उसको बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में कि क्वेश्चन नंबर देके कि सर ये क्वेश्चन जो है से आपने गलत बताया है, तो मैं उसको आपको अगर गलत बताया होगा तो मैंने मैं उसको एक्सेप्ट करके आपको सोर्स देखूंगा, अगर नहीं तो मैं आपको बता दूंगा कि नहीं यहाँ से है, मैंने सही बताया है। तो आप जो है आप लोग भी उसको बताइएगा। और दोस्तों वीडियो से अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस पर जुड़ सके। Thank you.